क्या आपको कभी किसी से प्यार हुआ? क्या आपने कभी किसी को दिल दिया? कितना अच्छा लगता है ना ये सब सुनने में। प्यार या लव क्या है, इसकी परिभाषा क्या है, इसका मतलब? गूगल पे सर्च करेंगे तो आप देखेंगे कि लव का मतलब है प्रेम। अगर प्रेम को सर्च करेंगे तो आप कई और शब्दों को खोज पाएंगे जो कि प्रेम से जुड़े हुए हैं, जैसे मोहब्बत, प्रीति, प्रणय, प्यार इत्यादि। तो क्या सच में ही आपको कभी किसी से प्यार हुआ है? और अगर हुआ है तो कब हुआ, कैसे हुआ, और जब भी हुआ क्या आज भी वैसा ही प्यार है जैसा तब हुआ? चलिए आज इस पे थोड़ी चर्चा करने की कोशिश करते हैं। प्यार एक ऐसी फीलिंग है जो अचानक से ही हो जाती है ना, किसी की हंसी से, किसी के चेहरे से, किसी की पर्सनैलिटी से, और तो और किसी की बातों से अचानक से प्यार हो जाना और मन करना कि उसी से बात होती रहे, उसी के बारे में सोचते रहें, उसी के साथ रहें, और तो और सपनों में भी उसका आना। क्यों ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि हमें हो जाती है आसक्ति या अटैचमेंट। प्यार चीज़ ही ऐसी है, जब एक बार होता है तो अटैचमेंट इतनी गहरी होती है कि उससे बाहर एक्चुअली निकल पाना बहुत मुश्किल होता है। और हम सब जो कि अभी इस समय इस वीडियो को देख रहे हैं, हम सब ने अपने जीवन में ये महसूस किया होगा कि कभी ना कभी हम सबके साथ भी ये हो चुका है। तो जब ये हुआ था तो मज़ा आया था ना, लगता था ना पेट में तितलियां उड़ रही हैं। देखिए, प्यार के जितने भी अर्थ मैंने आपको बताए वो सारे के सारे अर्थ जिस समय आपको किसी से हो जाएं तो आप समझ लीजिए कि आप एक्चुअली लव में हैं। लव क्या ऐसा है जो साल में एक दिन डेडिकेट करके उसे मनाना चाहिए, या तीन सौ पैंसठ दिन हमें सबसे प्यार हो और प्यार ऐसा हो कि कभी ख़त्म ना हो? सच में मन करता है ना कि अगर ऐसा हो जाए तो कोई दिक्कत ही नहीं होगी लाइफ में।
तो देखिए, प्यार की जो वास्तविक परिभाषा है वो बहुत विचित्र है। प्यार का मतलब लेना नहीं, प्यार का मतलब देना। देना, कितना देना उसकी कोई सीमा नहीं है। इतना देना और ऐसे देना कि बस देते रहें और देते रहें और देते रहें। ऐसी ही उम्मीद करते हैं ना हम अपने प्रेमी से कि कभी मेरा दिल दिल ना दुखाए, कभी ऐसा ना हो कि मेरी बात ना माने और कभी ऐसा ना हो कि मुझसे दूर ना हो जाए। तो इसे कहते हैं एक्सपेक्टेशन या उम्मीद लगा बैठना। जब आप किसी से ऐसी उम्मीद लगा बैठते हैं तो आप क्या उम्मीद करते हैं, क्या वो आपसे ऐसी उम्मीद नहीं लगाता? तो कभी-कभी देखा जाता है कि इस उम्मीदों के कारोबार में ही सारा प्रेम चौपट हो जाता है, जिसके कारण सब मिट्टी में मिल जाता है और रोना धोना, अपनी किस्मत को कोसना, अपने ज़िंदगी को कोसना, हाय मेरा जीवन खराब हो गया। अरे आपका जीवन खराब नहीं हुआ, आपकी मत खराब हो गई है। मत इसीलिए खराब हो गई है क्योंकि आप हद से ज़्यादा उम्मीद लगा बैठे हैं। समझने की कोशिश करिए, हर व्यक्ति की सोच, समझ, बुद्धि, कर्म अलग है, सब सेम नहीं हो सकते। माता पिता दो बच्चों को जन्म देते हैं, वो भी अलग होते हैं, माता पिता भी अलग होते हैं। तो हम कैसे किसी और व्यक्ति जिससे हम प्रेम कर बैठे हैं ये सोचे कि वो हमारे जैसा होगा और हम उसके जैसे होंगे? कभी कभी उम्मीदों पे खरे उतर पाना बहुत मुश्किल होता है। इसीलिए कहा जाता है कि प्रेम ऐसी चीज़ है जिसमें हमेशा उम्मीद नहीं करनी चाहिए मांगने की। उम्मीद ऐसी होनी चाहिए कि जितना हो सके हम देंगे। तो ये जो तरीका है प्रेम निभाने का जिसमें हम केवल देंगे और मांगेंगे नहीं, इसे कहा क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है अहेतुकी अप्रतिहता, अनमोटिवेटेड अनइंटरप्टेड लव। अब सोचने की बात है, अनमोटिवेटेड और अनइंटरप्टेड अहेतुकी अप्रतिहता, ऐसा प्रेम इस संसार में हमें कहाँ देखने को मिलेगा? हर रिलेशनशिप में टर्म्स एंड कंडीशंस हैं। पापा ने बेटे तो पैदा कर दिया, लेकिन अभी पापा ने बेटे को उसके तरीके का लाइफस्टाइल नहीं दिया तो पापा बुरे हो गए। और अगर बेटे ने बुढ़ापे में मम्मी पापा का ख्याल ना रखा तो औलाद निकम्मी हो गई। तो यहाँ पे भी तो कंडीशंस देखी जाती है ना। तो ऐसा कौन सा संबंध या रिश्ता है प्रेम का जहां पर कोई कंडीशन नहीं देखने को मिलती है? वो है भक्ति का रिश्ता। भक्त, भगवान और भक्ति, ये तीन चीजें ऐसी हैं जो शुद्ध रूप से कोई करता है तो वो वास्तविक रूप से प्रेम के परिभाषा को समझ सकता है। इस संसार में ऐसे कई उदाहरण हैं जो कि हमें प्राप्त होते हैं हमारे दिव्य शास्त्रों से, जैसे कि प्रहलाद महाराज और तो और मीराबाई। कितने कष्ट, आए और गए, लेकिन क्या कभी उनका प्रेम अपने भगवान के लिए कम हुआ? नहीं। तो इसीलिए हमें समझना चाहिए कि अगर किसी सांसारिक चीज के कारण हमारा प्रेम किसी के प्रति बनता है तो वो ज़्यादा लंबा चलने वाला नहीं है। प्रेम केवल और केवल आध्यात्मिक है और इस प्रेम का विकास करने के लिए हमें शरण लेनी चाहिए संस्कारों की, सिद्धांतों की, जो कि प्राप्त होते हैं कैसे? हमारे गुरु और आचार्यों के माध्यम से। तो अगर आप सच में ही इस संसार में अहेतुकी अप्रतिहता वाला प्रेम देखना चाहते हैं तो आपको देखना चाहिए किस प्रकार एक भक्त प्रेम से पूर्ण जीवन भगवान की सेवा में समर्पित कर देता है। तो प्रश्न ये उठता है कि क्या सच में ही भगवान है? बिल्कुल है। उनके लिए जो भगवान से जुड़ने का प्रयास कर रहे हैं, और जो प्रयास भी नहीं करेंगे तो भगवान उनके लिए एकदम पहेली जैसे ही रहेंगे। अगर आप सच में ही इस प्रेम के स्वाद को चखना चाहते हैं तो फिर आपको ज़्यादा संकोच नहीं करना चाहिए और आध्यात्मिक दृष्टिकोण से अग्रसर होते हुए प्रेम को महसूस और समझने का प्रयास करना चाहिए, क्योंकि अगर आपने ये ना किया तो फिर ये प्रेम आपके जीवन में आएगा, कल जाएगा, परसों फिर आएगा, फिर जाएगा। ऐसे झूले में कब तक झूलते रहेंगे आप? अगर सच में ही आप चाहते हैं कि आपको कोई ऐसा प्रेमी मिले तो आप उसको बाहर मत खोजिए, उसको खोजिए भगवत गीता में, श्रीमद् भागवतम में। क्यों? क्योंकि भगवान से बड़ा प्रेमी हमारा और कोई भी नहीं है, और उनका प्रेम तो इतना मधुर और मीठा है कि जो एक बार उसका स्वाद चख ले उसे इस संसार के तुच्छ प्रेम से वैसे ही मोह खत्म हो जाएगा। तो डरने की ज़रूरत नहीं है कि मोह खत्म हो गया तो हम क्या करेंगे। अगर भगवान से प्रेम होगा तो भगवान के द्वारा बनाई हर एक चीज़ से भी आपको उतना ही प्रेम होगा। और वो कौन है? उनके भक्त। जब उनके भक्तों के संग में आप रहेंगे तो आप इस प्रेम को परस्पर महसूस करेंगे हर समय। तो आप ध्यान रखें भगवत गीता के इस श्लोक को, मन मना भव मत भक्तो मद्याजी माम नमस्कुरु। भगवान क्या कह रहे हैं? मन मना, अपने मन से मेरे भक्त बनो, मुझे प्रणाम करो, और तो और मेरी प्रसन्नता हेतु कार्य करो, और ये सब करने से तुम मेरे प्रिय मित्र बन जाओगे। केवल और केवल मेरे प्रिय मित्र बनने से मैं तुम्हारे जीवन के सब कष्टों से तुम्हें मुक्त कर दूंगा, तुम्हारे कर्मों को समाप्त कर दूंगा, और क्या होगा? तुम खुश रहोगे। तो आपको यही करना है और कुछ ज़्यादा नहीं। तो बोलिए हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। इस प्रेम की धारा में बहते हुए भगवान से प्रेम करें और खुश रहें। धन्यवाद।